भारत देश जहां दुनिया की सबसे बड़ी स्टैचू सबसे बड़ा स्टेडियम और दस हजार फीट उचाई पर बनी विश्व की सबसे लंबी टनल है इसी भारत देश में बनने जा रहा है विश्व का सबसे बड़ा संग्रहाले युगे युगीन भारत राश्ट्रिय संग्रहाले कोई भी देश तब तक आगे नहीं बढ़ सकता जब तक को अपने इतिहास अपनी विरासत अपनी संस्कृति उनके प्रती अगर वो गर्व करना नहीं जानता है इस संग्रहाले में संकलित है हमारी युगों पुरानी गाथा कौन थे हमारे पूर्वज जिन्होंने इस प्राचीन संस्कृति की निव रखी जिनके मार्गदर्शन में वैभव शाली सभ्यता का विकास हुआ जिनके संग्रक्षण में ग्यान विज्ञान की अतुल संपद विक्सित हुई और जिन्होंने भारतिय स्वतंतरता संग्राम का इतिहास रचा भारत का ये बेजोड संग्रहाले बनकर तयार हो रहा है एक लाख सत्रा हजार वर्ग मीटर के विस्तार में इस एतिहासिक धरोहर के दोनों खंडों के 950 कक्षों में संकलित की जा रही है लग युगों पहले हमारे पूर्वजों को मिश्रित धातु के निर्मान का ज्यान था प्राचीन भारतिय धातु विज्यान के प्रतीक रूप ऐसे ही एक द्वार से प्रवेश करके आरंभ करते हैं भारत खंड की अभूद पूरु यात्रा पहुंचते हैं भारत वर्ष की प्र पर्वतों, समद्रों, नदियों और पेड़ों की पूजा होती रही है। पहले भी हमारे विद्वान जानते थे कि जिन पंच तक्तों से स्रश्ट का अंदर्मान हुआ उन्हीं से सभी प्राणियों की रशना हुई। हजारों वर्ष पूर्व भारत की चारों दिशाओं में पीठों की स्थापना की गई थी, जिसने पूरे राष्टर को एक सूत्र में बाधा था। वेदों उपनिशदों में किवल अध्यात्मिक ही नहीं, राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक, जोतिश और विज्ञान जैसे सभी छेत्रों का ज्यान समाहित है। यही नहीं रिगवेद में तवचा रोग विशेशग विदुशी अपाला का वरनन मिलता है। सुशुत की शल्ली चिकित्सा, चरक के सद्धान्त और पतंजली के अश्टांग योग की प्रसंगित्ता हैरान करने वाली है। विश्व विद्यालियों का प्रिशलन भारत में 2000 वर्ष से भी पहले से था। तक्षुशिला, नालंदा और विक्रम शिला जैसे अनेक विश्व विद्यालियों को पूरे विश्व में ख्याती प्राप्त थी। वैभावशाली मौर्य सामराज्य के उत्थान और विस्तार के साथ ही यहां सातवाहन, पल्लव और कुशान, गुप्त वंश का स्वनने मिकाल, राष्ट्र कूट, चालुक्य, चेर, पांड्य वंशों और कश्मीर आदिके शासकों की गवरोगाथाएं संकलित हैं। सोने की चड़िया भारत का वैभावशाली गुप्त वंश हो या दक्षन भारत के चोल, चेर, पांड्य वंश सभी के व्यापारिक संबंध पश्चम में मिस्र, ग्रीस और रोम तक पहले थे। युग परिवर्तन के साथ आप प्रवेश करते हैं मध्य काल में, जहां राशपूतों की शौर्य गाथा के साथ सल्तनत और मुगल युग का इतिहास संकलित है। चौहान, प्रतिहार, परमार, सोलंकी, सिसोधिया और राशपूत राजाओं की केवल शौर्य गाथाईं ही प्रसद नहीं थी, बलके उनके संग्रक्षण में कला, शिल्प, संस्कृति का भी अभूत पूर्व विकास हुआ। राशपूतों, मराठों और मुगल शासकों के ही युग में उत्तर पूर्वी भारत में अहोम शासन और दक्षण में विजयनगर सामराज्य का सम्रध धुवास्त शिल्प देखते हुए, होईसल, यादव, मराठा शासकों का इतिहास देखते हुए, अगले पड़ाओं की और बढ़ते हैं, बढ़ते हैं परिवर्तन के उस दौर की और जब इस्ट इंडिया कमपनी को भारत में व्यापार की अनुमती बिली, पांचमें जोन में देखिए, कैसे प्लासी और बकसर की लड़ाईयों के साथ शुरू हुआ आपनिवेशिक शासन का विस्तार, 1760 से ही देश के सन्यासियों और फकीरों ने बिटिश इस्ट इंडिया कमपनी से आजादी पाने के लिए ऐसा मूर्चा समहला जिसे कमपनी 40 साल तक दबा नहीं सकी, और 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद हर वर्ग के लोग अपने अपने धंग से आजादी की लड़ाई में आहूती देने उतर पड़े, लगभग दो शताबदी लंबे भारत के स्वाधिनता संग्राम की गाथाएं यहां संकलित हैं, वर्षों के संगर्ष के बाद भारत की आजाद हवा में स्वतंत्रता का तिरंगा लहराया, सच है कि स्वतंत्र भारत के आगे अनेक आर्थेक सामाजिक चुनोतियां थी, हर चुनोती को पार करने के लिए सशक्तर राष्ट्र का निर्मान करने के लिए सुतंत्र भारत ने फिर से राष्ट्र को संप्रभू लोकतंत्रिक गंडराज्य बनाया विज्ञान और प्रोध्योगी की में आधुनिक भारत नई मुचाईयां चू रहा है नई दिशाओं में नव प्रियोगों से नई आयाम तै कर रहा है राष्ट्र को सुरक्षत बनाने के नित नई प्रयास सतत जारी है रक्षा के छेत्र में भी भारत आत्म निर्भर बन रहा है अंतरिक्ष विज्ञान में उंची उडान, दिन प्रतिदिन बढ़ता डिजिटल संसार, चिकित्सा के छेत्र में अदुत्तीय योगदान, दिनों दिन होता आर्थिक व्यापारिक विस्तार, शिक्षा का उत्थान, प्रसार इस जोन के अन्यक अप्षों में क्रम शाह संकल आज जब हम आजादी के अमरत काल से शताबदी वर्ष की और अग्रिसर हो रहे हैं, भारत के अतीत की अन्मोल विरासत, वर्तमान के अथक प्रयासों और भविश्य की जल्कियों की कहानिया समेटे बनने जा रहा है, विश्यो का ये सबसे विशाल संग्रहाले, यूगे भारत राष्ट्रिय संग्रहाले